हेलो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके E P F O account में कितना बैलेंस है और उसे कैसे चेक करते हैं तो ये वीडियो लास्ट तक देखिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है। अब E P F O type करके सर्च करें, जो फर्स्ट लिंक आपको दिख रहा है उस पर क्लिक करेंगे तो ई पी एफ ओ की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब आपको सर्विस टैब पर जाना है और फॉर एम्प्लॉयज़ को सिलेक्ट करना है। यहाँ थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे और फर्स्ट ऑप्शन मेंबर पासबुक पर क्लिक कर दें। अब आप पासबुक के लॉगिन पेज पर पहुँच चुके हैं। अगर आपको सीधा लॉगिन पेज पर आना है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। अब यहाँ आपको अपना यू ए एन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डाल के लॉगिन कर लेना है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका यू ए एन नंबर एक्टिवेट होना चाहिए, तभी आप पासबुक के लिए लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन हो जाने के बाद नीचे आपको सिलेक्ट मेंबर आईडी का ऑप्शन दिखेगा। जैसा कि मैं इससे पहले भी एक कंपनी में काम कर चुका हूं, तो मुझे यहाँ दोनों कंपनी की मेंबर आईडी शो हो रही हैं। यहाँ से आपको अपनी करंट मेंबर आईडी सिलेक्ट कर लेनी है। अब अगर आप डिपॉजिट वाले कॉलम में चेक करेंगे तो यहाँ आपको दो और कॉलम दिखाई देंगे, एम्प्लॉय शेयर और एम्प्लॉयर शेयर। एम्प्लॉय शेयर होता है जो आपकी अपनी सैलरी से अमाउंट कट होता है और एम्प्लॉयर शेयर जो आपका एम्प्लॉयर अपनी साइड से अमाउंट ऐड करता है। अब अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको दोनों का एम्प्लॉय शेयर और एम्प्लॉयर शेयर का टोटल अमाउंट नीचे दिख जाएगा। यह आपका टोटल पीएफ अमाउंट होता है। इसके आगे आपको जो लास्ट कॉलम शो हो रहा है वो है पेंशन कंट्रीब्यूशन का। इसको आप जॉब छोड़ने के बाद ही निकाल सकते हैं। That's all for today. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।